किसी भी इनसान को अगर साप की एक जलक भी दिख जाए तो वो को सो दूर भाग जाता है लेकिन आज हम आपको एक ऐसी लड़की से मिलवाने जा रहे हैं जो इन जहरीले सामपों के सबसे अच्छी दोस्त बन चुकी है यहां तक की लोग अब इस लड़की को साप वाली दीदी के नाम से भी पुकारने लगे हैं सामपों को अपना दोस्त बनाने वाली इस अनोखी लड़की का नाम वनिता बोरहाडे है यह महराष्ट्र के बुलड़ाना की रहने वाली है और अब तक सेकड़ों सामप पकड़ चुकी है दिल्चस्प बात तो यह है कि सामप चाहे जितना भी जहरीला क्यों नहों वनिता को देखते ही वो खुद ही उसके पास चला आता है यहां तक कि वनिता देखते ही बता देती है कि सामप जहरीला है या फिर नहीं गांव वालों को वनिता के उपर इतना अटूर विश्वास है कि वो जब भी कही सामप देखते हैं तो उसे ही पकड़ने के लिए बुलाते हैं कहा जाता है कि वनिता 12 साल की उम्र से ही सामपो को पकड़ने का काम कर रही है. वनिता की अब शादी हो चुकी है लेकिन शादी के बाद भी उसने इस काम को जारी रखा. इस काम के लिए उसे सरकार की तरफ से समानत भी किया जा चुका है.